नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त एम के एस माइसनी। दोस्तों कि हम Ashtanga Hridaya के इंपॉर्टेंट श्लोक बता रहे हैं, तो हमने अध्याय दस तक के कर लिए, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे Ashtanga Hridaya सूत्र स्थान अध्याय ग्यारह दोषादि विज्ञानीय में इंपॉर्टेंट श्लोक आपको बताएंगे। दोस्तों बहुत से चैप्टर में से तो पाँच से ज़्यादा हो जाते हैं, बहुत से चैप्टर में होते ही नहीं और बहुत से चैप्टर में एक या दो होते हैं। तो तीस चैप्टर में से मिनिमम आपको सौ से डेढ़ सौ इंपॉर्टेंट श्लोक बताए जाएंगे। उनमें से भी आप अपनी सुविधा के अनुसार अच्छे याद कर सकते हो और आपका माइंड सेट अच्छा है और ज़्यादा याद करना चाहते हो तो इनके अलावा और ज़्यादा भी याद कर सकते हो। दोस्तों ये एक तरीके से मतलब गाइडलाइन है कि जो स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सा याद करना है कौन सा नहीं, उनके लिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है प्राकृत वात के कर्म, ठीक है। श्लोक नंबर इसमें दे नहीं रखा, एक नंबर, श्लोक नंबर एक ही है, ठीक है। फिर है प्राकृतिक पित्त के क्रम, श्लोक नंबर आप देख लेना, इसमें कंफ्यूजिंग है, प्राकृतिक पित्त के क्रम, ठीक है। श्लेष्मा के क्रम, धातुओं के सामान्य कार्य, मलों के प्राकृतिक क्रम, वृद्ध श्लेष्मा वृद्ध रस के कार्य, वृद्ध रक्त के कार्य, ठीक है। दोष आदि का आश्रय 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 भाव, श्लोक नंबर छब्बीस इसमें क्लियर है। ओज का वर्णन श्लोक नंबर सैंतीस, ओज के गुण, चरक चिकित्सा में चौबीसवां चैप्टर तीसवां इकतीसवां, मतलब ये विमर्श में आता है तो इसमें बताया गया है। तो मैं आपको बता दूं कि जो वात पित्त कफ है उनके प्राकृतिक क्रम का श्लोक, ठीक है, धातुओं के प्राकृतिक क्रम सामान्य क्रम का, मलों के प्राकृतिक क्रम का, जो बढ़े हुए श्लेष्मा कफ और जो रस है उनके कार्य, वृद्ध रक्त के कार्य, ठीक है, और दोष आदि का आश्रय आश्रय भाव, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। तो इस चैप्टर से कितने हैं, Ashtanga Hridaya सूत्र स्थान से दस श्लोक हैं, ये आपको दस के दस आपको याद करने हैं। अष्टांग इलेवन से इतना ही, नेक्स्ट वीडियो ट्वेल्व चैप्टर में बनाया जाएगा। ये आपको गाइडलाइन करता है कि कौन से श्लोक याद करना है कौन से नहीं। अब सो देखो सौ से डेढ़ सौ श्लोक होते हैं, उनमें से कितने से याद करने हैं, मात्र दस श्लोक। I hope आपको पसंद आया होगा। Thank you.